हेलो गाइस, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट जो jee के लिए और नीट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस टेस्ट का नाम है lassaigne test. ये lassaigne test जो होता है इसका एम क्या होता है? It aims to detect presence of nitrogen और sulphur and halogens in an organic sample. Organic compound का कोई सैंपल है, उस सैंपल में ये फंक्शनल ग्रुप को नहीं, ये एलिमेंट को डिटेक्ट करने के लिए होता है। यानी this test is not for the detection of functional group, this test is for detection of elements. अब कैसे किया जाता है इसको, तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले ये टेस्ट करने के लिए हमें बनाना होता है sodium fusion extract, शॉर्ट में उसे हम बोलेंगे एसएफई। तो देखिए ये टेस्ट ट्यूब है और ये जो टेस्ट ट्यूब है इसके अंदर एक ऑर्गेनिक कंपाउंड का सैंपल है। It is sample of organic compound जिसको हमें टेस्ट करना है, जिसके हमें डिटेक्ट करना है कि क्या प्रेजेंट है, नाइट्रोजन है, सल्फर है या हेलोजन्स। तो अब क्या करते हैं हम इसके अंदर, सोडियम मेटल हम इसके अंदर डालते हैं और हीट करते हैं, फ्यूज़ करते हैं इसको, यानी sample is fused with sodium metal. अब सोडियम मेटल की रिएक्टिविटी इतनी ज़्यादा होती है कि सैंपल के जो बॉन्ड है उनको वो ब्रेक करता है, जैसा भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसको ब्रेक करता है, और ब्रेक करने के बाद जो एटम्स हैं उनसे सोडियम मेटल क्या करता है, रिएक्शन करता है। अब मान लीजिए सैंपल में हेलोजन है, let us say sample contains halogen, तो इस सोडियम मेटल जो होगा ये क्लोरीन अगर है तो क्लोरीन से कंबाइन करके NaCl बनाएगा। तो ये जो NaCl बनेगा इसको बोलेंगे sodium fusion extract. अगर मान लीजिए यहाँ पे ब्रोमीन प्रेजेंट है सैंपल के अंदर, तो ऐसे केस में Na और Br आपस में रिएक्शन करेंगे और NaBr बन जाएगा। अगर यहाँ पे I present है तो यहाँ पे बन जाएगा NaI। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये जो फाइनली बनती हैं सोडियम के साथ फ्यूज़ करने के बाद, फ्यूज़ मतलब हीट करना, तो जब आपस में कंबाइन करते हैं तो ये जो एक्सट्रैक्ट निकल के आता है इसको बोलते हैं sodium fusion extract. सिमिलरली मान लो कंपाउंड के अंदर नाइट्रोजन प्रेजेंट है, कार्बन तो होता ही है, तो यहाँ पे बन जाता है NaCN। तो ये इस केस का sodium fusion extract है। अब स्टूडेंट्स को एक डाउट आता है, सर आपने यहाँ तो कार्बन का यूज़ किया, ऊपर यूज़ क्यों नहीं किया? तो यार ऊपर सोडियम मेटल, कार्बन और क्लोरीन का कोई मीनिंगफुल कंपाउंड ही पॉसिबल नहीं होता, यहाँ पॉसिबल होता है तो कंबाइन कर गया। सिमिलरली मान लो यहाँ पे सिर्फ सल्फर प्रेजेंट है तो it will get converted to Na2S। For example मान लो यहाँ पे सल्फर भी है, नाइट्रोजन भी है, तो सल्फर, कार्बन और nitrogen will combine to give sodium thiocyanate NaSCN। तो ये सारे वेरियस sodium fusion extract हैं जो फॉर्म होते हैं। अब इसके बाद इनको टेस्ट करना बहुत आसान होता है, क्योंकि यहाँ पे हमें टेस्ट एक तरह से किसका करना है, Cl negative का, यहाँ टेस्ट करना है Br negative का, यहाँ टेस्ट करना है I negative का, यहाँ Cn negative का।
यहाँ करना है एस माइनस टू का, यहाँ थायोनेट आयन का हमको करना है। तो आइए वन बाय वन टेस्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिटेक्ट करेंगे हेलोजेंस को। तो देखिए हेलोजेंस का जो एक्सट्रैक्ट आया NaCl जैसे आया, अब क्या करेंगे, इसकी रिएक्शन हम कराएंगे सिल्वर नाइट्रेट के साथ। जैसे सिल्वर नाइट्रेट के साथ इसकी रिएक्शन होगी, यहाँ पे AgCl का वाइट कलर का कर्डी पीपीटी बन जाएगा। तो अगर इन टेस्ट ट्यूब में हम देखें तो ये जो पीपीटी आपको दिखाई दे रहा है, this is the PPT of AgCl। अगर हमने यहाँ पे NaBr लिया और अगर AgNO3 से रिएक्शन कराया तो यहाँ बन जाएगा AgBr। इसका जो पीपीटी बनता है वो बनता है पेल येलो, इनफैक्ट थोड़ा सा हल्का सा येलो है, मेनली थोड़ा सा कुछ ये वाइटिश सा ही है। तो AgBr का पेल येलो पीपीटी बनेगा। So this is actually AgBr, this was AgCl। AgBr is soluble in aqueous ammonia, ammonia aqueous में सोल्यूबल होता है, ये इसकी पहचान है। अगर हमने यहाँ पे NaI लिया तो बताइए किसका पीपीटी बनेगा, then we will get PPT of AgI, yellow colour का पीपीटी हमें मिलेगा, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। So this is AgI। तो इस तरीके से हमने हेलोजेंस को डिटेक्ट किया। आइए अब देखते हैं अगर नाइट्रोजन और सल्फर है तो कैसे डिटेक्शन होता है। तो सबसे पहला केस हम ले रहे हैं सल्फर का। सबसे पहले सोडियम मेटल सल्फर के साथ कंबाइन करके बनाएगा Na2S। Na2S बनने के बाद अब पॉसिबिलिटी क्या है, या तो उसको लेड के साथ कंबाइन करा के ब्लैक पीपीटी PbS का बना सकते हैं, एक टेस्ट तो इसका ये हो गया। लेकिन इससे भी ज़्यादा कॉमन है यहाँ पे हमने यहाँ पे Na2S का रिएक्शन कराया किसके साथ, Na2FeCN5O। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं sodium nitroprusside solution, sodium nitroprusside, okay. अब ये जो कंपाउंड है इससे जब ये रिएक्शन करेगा तो यहाँ पे वॉयलेट कलर का कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। This violet colour complex is formed. अब मान लीजिए कंपाउंड के अंदर नाइट्रोजन है, तो जैसा कि हम पहले ही बात कर चुके हैं कि यहाँ बन जाएगा NaCN, NaCN बन जाएगा, तो इसका रिएक्शन हम करते हैं किसके साथ, FeSO4 के साथ। FeSO4 के साथ जब इसका रिएक्शन होता है तो सबसे पहले बनता है कुछ ऐसा Na4FeCN6, potassium ferrocyanide. अब इस प्रोसेस में जो Fe3+ ions generate होते हैं उनसे ये जो कंपाउंड है ये रिएक्शन करता है और इस तरह का कॉम्प्लेक्स बनता है। ये जो कॉम्प्लेक्स है ये क्या है, फेरोफेरी साइनाइड। ये जो कॉम्प्लेक्स होता है फेरोफेरी साइनाइड, इसका कलर होता है Prussian blue. Prussian blue it is a special type of blue colour जो एक्चुअली जर्मनी में काफ़ी पॉपुलर है, इसलिए इसको प्रशियन ब्लू बोला जाता है। आ, उसके अलावा एक पॉसिबिलिटी और हो सकती है कि अगर यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, लाइक सल्फर भी प्रेजेंट है, नाइट्रोजन भी प्रेजेंट है, तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, ऐसे केस में आपको बताया था मैंने जो sodium fusion extract बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा N A S C N, और इसकी रिएक्शन जब हम करेंगे F E C L three के साथ, neutral F E C L three के साथ, तो यहाँ पे ये बन जाएगा F E S C N three thrice बनेगा। ये जो कॉम्प्लेक्स है actually it is blood red in colour, ये ब्लड रेड कलर का होता है और आर्टिफिशियल ब्लड के रूप में भी आ, ये ऐसे ही लाइक फेक ब्लड के रूप में इसको यूज़ करते हैं कई बार। तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये एक्चुअली क्या है, this is this particular P P T F E S C N thrice. So girls and boys, इसमें आपने देखा सबसे पहले हम sodium fusion extract को हम बनाते हैं, फिर हमने हेलोजन्स को डिटेक्ट किया with the help of H N O three, nitrogen को डिटेक्ट किया हमने with the help of F E S O four जिसमें प्रचंड ब्लू कलर आया, सल्फर को हमने देखा with the help of sodium nitroprusside solution, और सल्फर और नाइट्रोजन दोनों अगर हैं यहाँ पे तो हमने देखा कैसे blood red colouration of F E C N thri S C N thrice will occur. Okay guys, I hope आपको बहुत मज़ा आया होगा और बहुत हेल्प मिली होगी इस टेस्ट से। So please do share, like and subscribe. Thank you.